कि यहां पर एक बार पहले हम रिवियू कर लेते हैं क्लास वाइज एड्रेस उसके बाद फिर सब्मेटिंग काम पार्ट करेंगे यहां पर अभी कल जैसे हमने किया था तो क्लास ए का एड्रेस रेंज जो होता है वो वन से लेकर के 126 तक होता है बी का हमने किया था जिसका 128 से लेकर 191 तक होता है और सी क्लास का 192 से लेकर के 223 तक यह रेंज है इसा क्लास अब इसके अंदर अगर किसी भी क्लास का हम एड्रेस अगर पिक करते हैं सुपोज कर आप एक क्लास का एड्रेस लेते हो example के तोर पर आपको वास address है 10.0.0.0 last में अगर 0 लिखा it means कि ये network address है ये और 255 अगर लिखा हो तो broadcast होगा but वो class full के लिए होगा अगर हम class के recording चल रहे हैं तब तो अभी मालो हमने class के recording है और आपको पता है कि ए class का range जो होता है one से लेकर के 126 तक होता है तो मैंने उसी के बीच में ही address लिखा है ये जो ये वाला address है वो 10 उसी के बीच में आएगा अगर आपको count करना हो कि total number of host या total number of IP address कितने होंगे इस network में जो एक class का है तो उसका count करने का तरीका मैंने आपको कल भी सहथ बताया था इसमें ये IP address binary number में लिखा हुआ binary number का base जो होता है two और इस base two के उपर जितने bit हमें मिले हैं host के लिए वो power हो जाएगा तो ये पहला वाला update तो ये network के लिए है और बाकि ये तीनों host के लिए है ये मतलब 24 bit मिला हुआ हमें तो two का power अगर 24 minus हमने two करना है is equal to कितना आ जाएगा ये almost tentably आ जाएगा 16 million IP तो कि आप two को multiply करोगे 24 time two multiplied by two multiplied by two तो ये almost यह 16 million IP हमें मिलेगी जो कि इतना बड़ा network किसी भी enterprise का या किसी भी बड़ी company का नहीं हो सकता जहां पर कि एक ही subnet पे इतने address चल रहे हों तो कि 10 तो एक ही subnet है ना इसके साथ जितने system जोड़ोगे सब communicate करेंगे लेकिन इतना बड़ा network होगा ही नहीं जहां कि 16 million से करीब IP लगे हुए हैं तो उस condition में क्या होगा सबसे बड़ी बात है यहां कि वेस्टेज आफ आइपी हो रहा है इतना बड़ा network control नहीं होगा और दूसरी चीज कि अगर आप यह IP यूज कर रहे हो तो तो नेटवर्क के उपर यह ब्लॉक हो जाएंगी आइपी जितने लोग यूज करें अगर एक ही नेटवर्क के अंदर आ रहा है तो हमने क्या करना है इस नेटवर्क को छोटे-छोटे जीरो डॉट यह वन से सुरू होगा डॉट वन से लेकर 254 तक यह भी चलेगा यह और ऐसे 23456 हर बार जितनी बार यह वाली वैली चेंज होगी यह वन से लेकर 254 तक चलेगा पतब लास तक चलेगा यह 255 तक और यह इसके साथ आजाएगा 254 यह जैसे यह दोनों 255 और वन से लेकर 254 तक इसके साथ भी चलेगा मतलब कि अगर लास्ट एड्रिस आएगा यहां पर तो वैसे ही 255 यहां भी आ जाएगा टेन डॉट 255 डॉट 255 डॉट 254 यह लास्ट एड्रिस आजाएगा तो यह क्या हो रहा है हर एक नंबर चेंज होने के बाद वन से ले इतने बड़े नेट्वर को हम कंट्रोल नहीं कर सकते वेस्टेज आफ आईपी भी होगा तो हमारा क्या है कि छोटे-छोटे पार्टनिस को डिवाइड करना है इसको एक्जामपल के तौर पर आप ऐसे भी ले सकते हो जैसे सपोस्पोर एक बहुत बड़ा कोई प्लॉट हो जो कि 2 या 3 किलोमेटर बे दिया गया वहां पे 5000 या 6000 लोग है उनको बोल दे क्याप जिसको जहां गहर बनाना है बना तो लैंप लोच्टी को जो जा कि खूलेंगे मिलेगा वही बना लिय 草 मिलेगा और जितनी जगह जमीन में अतनी एक्वायर कर लेकल तो एक तो क्या हॏगा वैस्टइजडिज्ड हौजयगा वहाँ जो जमीन हो वेस्ạnh हो जाएगी कोई उसका घर का मैप होगा उसके हिसाब से बनाएंगे मतलब नहीं नहीं होगा एक सिस्टेमेटिक धंग से बनाने के लिए क्या होता है कहीं अब बनाया जाती है तो वहाँ पर अलग-अलग ब्लॉक में डिवाइड कर दिया जाता हर एक ब्लॉक में नंबर इंग दे दिया थी कि इतने से इतने तक इसमे घर होंगे यहांँ से इतने से इसलिए विव्ञ तो वहां सहां कोई नमबर ना मख़ाता है और किसी की का management हम नहीं करेंगे तो proper manage नहीं हो पायागा और पुरा का पुरा network disturb हो जाएगा चलेगा तो अब इसको सबसे बड़ा dependency क्या है इसके उपर जो हम network करते हैं तो उसके उपर network bits होती है जितने network bits को आप increase करते जाओगे तो host का bit automatically कम होता जाएगा example के तौर पर अगर आप देखो यहाँ पर तो अगर हम एक लास का देखते हैं तो एक लास के अंदर सबनेट मास हम लिखते है 255.0.0.0 इसमें हमारे पास 8 bit का network address है उसी तरह से अगर आप B class का लिखो तो आप लिखते हो 255.255.0.0 अब यहाँ पर 16 bit आ गया 8 bit और प्लेस 8 bit 16 bit और उसी तरह से अगर आप C class का लिखो यहाँ पर मालू में यहाँ पर ने सी class का address लिखा तो यह लिखूंगा मैं 255.255.255.0 अब यहाँ पर 24 bit आ गया जो network के अंदर आ गया तो जैसे जैसे हम network के bits बढ़ाते गए वैसे वैसे host का bit कम होता गया लेकिन इसमें हमने जो technique यूज किया है वो अभी कोई भी technique यूज नहीं किया यह default class है एक class का है यह और उसी तरह से यह b class का है और यह c class का है यह default address है ज़िए इसको हम बोलते है class full address और हमने जो subnetting करना है वो कहीं भी यूज करेंगे तो उसको हम देखते हैं कैसे इसको बनाना है यहां पर एक बार पहले क्या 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 इसको parameters होंगे इसको हम देख करके तब create करते हैं so suppose आपके पास एक address दे दिया हो जैसे बाइडिफॉल आपको पता है कि हरे class में जो maximum address है वो सी class के अंदर है एक लास के अंदर अगर देखते हो तो नेटवर्क अड्रेस आता है slash 8 slash 8 का मतलब 8 bit वी क्लास के अंदर देखते हो तो इसके अंदर आता है slash 16 16 bit का और अगर सी क्लास के अंदर देखते हैं तो नेटवर्क अड्रेस आता है slash 24 मतलब 24 bit अब आपको एक scenario दी जाता है कि आपने 28 bit का address बनाना slash 28 तो इन तीनों में से किसी का भी 28 bit का नहीं होता है जो default है जो class full address है बट हमने 28 bit का address बनाना है जो classless के अंदर आएगा अगर यह किसी class को follow नहीं कर रहा है किसी class के address नहीं है इसके अंदर मतलब यह classless है तो यहां पर आपको class को लेके नहीं चलना है सबसे पहले आपको 28 bit का network address बनाना है जिसे आपको default पता है कि एक class का जो network address होता है यह सब्डेट मास्क होता है 255.0.0.0 बी class का 255.255.0 सी class का three times आ जाता है 255.255.0 बट यहां उन में से कोई भी नहीं है तो अब आपने अपनी तरह से modify करना है इसको changes करना है हमें network के अंदर अब यहां से अगर मैं लिखना सुरू करूं तो अगर मैंने लिखा यहां पर 255.0.0 बीट हो गया फिर उसके बाद मैंने यहां पर लिखा 255.0.0. आपको स्टार्टिक में मैंने बनाया थे कि जो IP होता है टोटल 32-bit का होता है जो चार पार्ट में अलग-अलग divided होता है एक-एक पार्ट 8-8-bit का होता है अगर सारे bit on होंगे मतलब 11 होंगे तो उसकी value 255 आएगा इट मिन्स को network address है तो यहां पर मैंने थ्री टाइम्स लिख तो उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा अगली वाले आउक्टेट में हमारे पास 8-bit है टोटल 1-2-3-4-5-6-7-8 अगर आपको 28 चाहिए मिन्स कि आपको बॉरो करना पड़ेगा जो नेक्स्ट वाली आउक्टेट है उसमें से हमने 4-bit बॉरो करेंगे यहां से तो बॉ भी लिए लेणे हैं यहां बॉरो करने हैं नेट्वरूर्चव कॉम्पलिट करने के लेडक से शूरू करेंगा यहां SPालियओ की तरफ हमने यहां पर एक लिए लिए यह बारू कर लिया फिर सैकंड़ कर लिया फिरऊज कर लिया अब में ने लिये हम उमारे पास 28 कंपलिट हो गया बट इसके बाद आपको इसके प्लेस वैलू भी लिखने है जो बिट समने बॉरो किये हैं जो बिट आपने आउन किया है ट्वंटी एड़ पुरा करने के लिए उसकी प्लेस वैलू लिखनी है तो मैंने स्टार्टिंग में आपको बताया था कि प्लेस वैलू कितनी हो अब याद है place value कितनी होती है 8 bit की कैसे count करते हैं पहले अगर आप left right to left चलोगे तो पहले bit की value 1 होती है दूसरे bit की value 2 होती है फिर 8 होता है फिर 16 फिर 32 होता है फिर उसके बाद 64 होता है फिर उसके बाद 128 होता है तो यह सारे के सारे 8 बीट है 1 2 3 4 5 6 7 8 और लेफ्ट तू राइट अगर हम इसकी बिट की प्लेस वैलू को काउंट करेंगे तो यहां पर इसकी प्ल्स की प्लेस वैलू अपने लिखनी है यहां पर तो यह वाली टेबल तो आपने हमेसा याद रखना है कि जो इट बिट वैलु होती है वो अगर राइट टू लेफ्ट चलते हैं तो वन से लेके स्टार्ट होगा और लास्ट में 128 होगा अगर राइट टू लेफ्ट टू राइट चलेंगे तो 128 से सुरू के वन तक जाएगा वो अभी क्या करना कि इसकी वैलु को हमने जोड़ना है कित सिश्चेन ऐड़ करेंगे तो यहाँ आ जाएका टू फ्फोर चीजो यह अगार हमें यह चाहिए v refugee boynt का यह ने ट्रों रिट एडरेस तो क्या होगा हमारा जो सब्नेट मास होगा वो बन जाएगाorta क्या है यहां पर हम सब नेट मास चेंज हो गया आपको कि हमने दिदिध कर दिया जो कि किसी भी क्लास का सब्सक्राइट माउस नहीं होता है अगर यहां पर आप देखो तो अब सब्नेट मास क्या हो गए टू फिप्टि फाइफ डॉट टू फॉर जीरो यह बन गया सब्सक्राइब अब यह सब्नेट मास लिखा हुआ है अब जहां पर भी ऐसा सब् subnet बनाया हुआ है उसका तो यहां तक तो आपको clear हो गया कि हमने यहां 28 bit पूरा करने के लिए 4 bits borrow किया last वाले अब इसके बाद आपने क्या करना है कि block size calculate करना है कि इसका block size क्या होगा क्योंकि जितने bit आपने उसमें से borrow कर लिए उसके बाद जो उसका actual size था वो तो अब change हो गया है यहां पर total 8 bit थे उसमें से हमने 4 bits borrow कर लिए तो जो difference आएगा वो आपको लिखना पड़ेगा जिसको हम block size बोलते हैं पहले तो actual size आपने देखना कि कितना है अगर यह 8 bit का है और binary है नंबर है तो basis का 2 होगा और 2 का power 8 करेंगे तो आजाएगा 256 मत्तर एक्शुल में जो इसका वैलू है टोटल 8 bit का वो 256 है बट इसमें से हमने 4 bit बॉरू कर लिया है तो पहले आप लिखोगे यहां पर 256 माइनस जितना आपका बारू किया हुआ वैलू है वो 2400 कितना आ जाएगा हमारे पास इसको माइनस करेंगे तो 16 बन जाएगा को यह इसका डिफरेंस आगया इसका ब्लॉक साइज हो गया यह उसके बाग जो हमने 28 bit का नेटवर्क क्रियेट किया अब इसमें हमने यह देखना कि अगर हमारे पास 28 bit का नेटवर्क आ रहा है तो टोटल नेटवर्क कितने बनेंगे हमने तो इसको पार्ट पार्ट में डिवाइ करने के लिए क्या करना है जितने बिट आपने बारो किया वह आप तू का पावर हो जाएगा तो हमने कितने बिट बारो किया है फिर फोर बिट यह वाले फोर बिट समने बारो किया यह यह आप आ जाएगा टू का पावर फोर 16 मतलब कि जो नंबर आप सबनेट होगा वह भ को कैलकुलेट करने के लिए क्या करना आपके पार जितने बिट अब बच गया है बारो करने के बाद यह बीट बचे वह जो विट के यह आप तू का पाऌर हो जाएगा फोड़ इसमें से टू माइनस करना है हम जो कि स्टार्टिंग में भी मैंने आपको बताया थे कि तू क्य तो अगर हमारे पास यह नेटवर्क निकालना था 28 बिट का तो उसमें हमारे पास सबनेट मास्क आ गया 255-255-240 ब्लॉक साइज मिला 16 का नमबर आप टोटल सबनेट या सब नेटवर्क हुआ 16 और एक-एक नेटवर्क का साइज जो बना 1414 आईपी का बिदाई आप किसी में भी क्लास में इसको इसको कोई जरूरी नहीं कि आपने ए में करना लाएं norm 28 बेट किसी नहीं होता है इस लिए हम इसको बोलते हैं आप तो क्लियर है और quand कोई डाउट है यहां तक क्लियर है तो क्लियर है तो आप लोगों को मैं इभी क्विक्ली एक क्वेस्चन दे रहा हूं उसको आपने करना है बट इसको थोड़ा समय आपको specify करके मैं बता देता हूं तीनों classes में इसको मैं कैसे use करना है उसके इसाफ से देख लेते हैं मालो जो एडिस में स्टारटिंग में लिया था टैन डाट जीरो डाट जीरो डाट जीरो अब यहां पर जीरो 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 आ गया इ见 नेट्वर्क चरहागट्रेश सौ गया है स्टार्टिंग ने बताया थैं कि हर एकoples दो reserve होते हैं नेटवर्क के लिए और एक broadcast के लिए तो यह network address हो गया है इसका यह network address बन गया है first IP क्या हो जाएगा 10.0.0.1 यह आगस का first IP अब इसका last IP क्या आएगा 10.0.0.0 कितना आएगा last IP अगर हमारे पास ब्लॉक साइज 16 का है तो लास्ट आइपी कितना आएगा ब्लॉक साइज का मतलब समझ रहे हो आप मैक्सिमम 16 तक चल सकते हो और वो भी जीरो से लेकर के 15 तक टोटल 16 बनेगा ऐसे काउंट करते हैं तो अगर मेरा पहला आइपी आ रहा है वन तो लास्ट आइपी कितना आएगा अगर ब्लॉक साइज 16 का है तो बताओ बैब हो फिप्टीन कैसे आएगा आपको पता है कि जो ब्लॉक साइज उसमें दो एड्रेस रिजर्ब भी तो है न तो इसके आपने बचेगा वहीं फॉर्टीन यह आजाएगा यह लास्ट आइपी आएगा यह यह आपर और ब्रॉड कास्ट के लिए आजाएगा टेन डॉट जिरो डॉट जिरो डॉट फिफ्टीन और इसका मास्क इतना आजाएगा अभी हमने निकाला था तो फिफिफुटी फाइब दॉट फॉड जिरो यह सबनेट मास्क हो गया इसका इसके अपने आ एक नेटवर्क है जिसके अंदर कि हम फोर्टीन ऑई-पी यूज्ज कर रहे हैं वान से लेके फोर्टीन तक यूज कर रहे हो जिरो नेट्वर्क एड्रेस है और 15 ब्राड़कास्ट है मतलब एक्चुल में हम क्या यूज कर रहे हैं एक से ले करके 14 तक जो आइपी है यह यूज कर रहे हो अब इसके अगला वाला अगर हमने सब्नेट इंग हमारे बाद टोटल नंबर आप सब्नेट कितने आया है सोला आये हैं तो एक तो मैंने यहां पर लिख दिया दूसरा कहां से सुरू होगा अगर इसी चलना है तो हमने लिख दिया टेन डॉट जीरो डॉट जीरो डॉट इसका क्या होगा सब्नेट एड्रेस नेक्स्ट वाले का अगर 16 का ब्लोग साइज है मतब यहां आ जाएगा 32 सॉरी 16 को कि यहां से 16 से सुरू हो गई मतबिये 16 हो गया जो नेटवर्क रिस्वाइस के लिए हो जाएगा यह नित्यूर्क हो गया हैं पर रिस्ट आइपी किन का लास्ट ड्ट 0.0 किटना वागर साइज इसका 16 का ही हैं तो लास्ट आइपी कितना अगे कि piel guy कितना आएगा नहीं आप यह देखो ना कि जो इसका ब्लॉग का साइज है वो तो सिक्स्टीन का ही है ना तो सिक्स्टीन में भी दूरी जर्ब है तो यह आएगा सर थर्टी थर्टी वन अब आप यह देखो कि मैं अगर यह दाता हूं तो आप तो यह ही बोलो कि तो एक लास का एड्रेस है और इन दोनों में डिफरेंस क्या है यहां तक मैंने यह पंदरह तक दिया यहां सोला से दिफाउन करन रहे है ना लगाया उसका लगाया अब इसके बारम लो अगला वाला कहीं से सुरोऊ हогा अगला वाला हम सुरू करेंगा Consumer यहां पर नेट्वर्क एड्रिस बन गया फर्स्ट आई-पी कितना जाएगा थेन डॉट जिरो डॉट जिरो डॉट थर्टी-थ्री यह आ गया हमारा फर्स्ट आई-पी कितना बनेगा थेन डॉट लोट जिरो डॉट इतना एक मारे फांटा प्रेस फॉर्क टीरल पृटीनि है इन डॉट जेह लिए इस फॉर्ट लाइस फीडियरह घो देन डॉट जिरो बनाइघ जा unw है आप सिर्प एक लास में नहीं आप चाहो तो सी क्लास में भी यूज्ज कर सकते हो मालो मैंने सी क्लास में लिखा में यहां पे वन नाइटी टूँड लिख दिया यहां पे लिख दिया मैंने वन और अगला वला बलॉक अभी क्या है तो अगला का शुरूओगा फोटीएट से सुरूओगा जाएगा नेटवर्क ड्रस पस्ट आइपी क्या एगा 192.168.1.49 यह फस्ट आइपी हो जाएगा यह लास्ट आइपी क्या जाएगा इसका 192.168.1. कितना शेट शेट टू शेट टू शेट टू और ब्रोड्कास के लिए जो आएगा वह आएगा यहां पे 63 यह जाएगा ब्रोड्कास के लिए बट सब्नेट मास्ट यही आएगा इसका भी 255.255.255.240 यह जैसे आप एड्रेस डालोगा एड्र कंप्यूटर समझ आया कि आप सब्नेटिंग करके एड्रेस डाला हुआ है तो चाहें आप यह क्लास लिख लो चाहें यह लिख लो या भी क्लास का लिख लो उसको मतलब इससे कि आपने यह वाला एड्रेस क्या डाला हुआ है आपने उसका नेटवर्क एड्रेस क्या डाला हुआ उससे उसकी पहचान तो यह नमबर नहीं कितने लोग का होगा है दिस्टिक हो सकता है यह दे और तो यहां सबनेट करके डाला वा तो यह समझ आया कि डूलास्ट में आपने लिखा हुआ है इसके मतलब किस़ समय कुलास्ग होता है जो से क्लास का मैं यह होता है लेकिंगिसे आ जिक्लासलस आगया वहींपर यह चेंजिज होंगे क्लियर है या कोई कोई डाउट है अभी तक आप लोगो को चलिए नेक्स्ट मैं आप लोगो को क्वेश्चन देता हूं यह आपने खुद अभी कर करके मेरे को दो तीन सब्सक्राइब मास्क और सेकेंड आपने बताना है यहां पर ब्लॉक साइज क्या बने गागा इसका इसका ब्लॉक साइज क्या होगा और अपने बताना है नंबर आप कि सब्ने कितने होंगे इसमें नंबर आप सब्ने और फॉर्थ आपने बताना है नंबर आप पर सब्नेट केके सब्नेट में कितने कितने होस्ट रखनें यह कृ Mississippi सेम वाहिए फालो करना 群 जो मैंने अभी अभी आपको सबसे पहले आप यह बताऊ सब्नेट मास किया आया आपका अगर आपको परॉसर्च पता चल गया हो तो फिर आपको एक मिमाइट सी कं में कर दोगे साथ नहीं पता चला है तो फिर आपको प्रॉट टाइम लग जाएगा और और गलत भी कर दो तो अगर नहीं और नंबर आप जो है 64 है सर ब्लॉक साइज बताओ ब्लॉक साइज निकालने के लिए आप जो मैक्सिमम ऑक्टेट की जो वैलियो को इसको माइनस करोगे ने आप इमताद सब्सक्राइब नंबर आप सब्सक्राइब निकालने के लिए आपने क्या करना है जितने बिट आपने बॉरो किया वो का पावर हो जाएगा कितने बिट बॉरो किया आपने 26 पूरा करने के लिए कितने बिट बॉरो किया आपने यह आपने नांटी टू कैसे लेए यहां तक तो आपने कर दिया तू फाइफ फाइफ तू फाइफ फाइफ यह लास्ट में जो वाले उक्टे से दो बीट बॉरो किया होगा न अपने यह एट बीट है टोटल प्री फूर फाइफ शिक्स सेवन एट यह टोटल एट बिट है तो दो ब कोरो किया है वही नंबर आप सबनेट जब आप काउंट करोगे तो लिखोगे जितने बीट आपने लिये हैं यहां पर आपने टू बिट लिया तो नंबर आप सबनेट फॉर बनेंगे आपके ठीक है तो यहां टू तो दरेज पावट तू इक्वल टू फॉर सबनेट बन उसके बाद आपने निकाला है नमबर आप होश्ट पर सबुयत मतल बार्बाइनरी का सुМक्राइब होता है तू इंटू तू इंटू पर फाइफ शेक्स इतना जोड़ों एक दो दूने चार दूने बत्ति दूने चासर दूना पहला जा रहे है दो दूना चार दूना आट दूना सोले दूना बत्तिस दूना चौसट शिटीफोर आएगा तो यह आ जाएगा आपका 62 तो टोटल नंबर आप जो होस्ट मिलेंगे हमें यहाँ पे 62 मिलेंगे तो अभी आपको क्लियर हुआ कि नहीं कि कैसे यह निकालना है पता चल गया यह नहीं यह सब्सक्राइब करेंगे आज के लिए आप लिखो जो आपने यही सारी चीजे निकालनी है जो मैंने अभी आपको इस नहां पे बोला है प्वेस्टन क्या है एक पहला क्वेस्टन होगा 22 मत्तब आपको 22 बीट का नेटवर्क बनाना है उसके बाद एक बनाना है आपने slash 27 उसके बाद अगला बनाना है slash 25 और एक बनाना slash 19 इन सबका यही चीज़े निकालना है जो आपने अभी निकाला है subnet mask निकालना है block size निकालना है number of subnet निकालना है और number of host पर subnet निकालना है ति चार question रहेंगे आज आपके लिए इसको आपने solve करना है और कल कि चेक करेंगे अगर आपको नहीं समझागा तो दुबारा पता दूगा लेकिन जानना जो रिकों की बहुत ही important topic होता है subnet लिए और हर जगे कहीं भी interview में जाते हो तो यह लिख के दे देते हैं कि 22 इसको तो आता हो तो पस टिप्स पर ही पता होता है बता देगा इतना ही इसका इतने ब्लॉक साइज होगा इसका और यह इतने नंबर आप सब्सक्राइब कि अ कि